हेलो फ्रेंड्स, neelam recipes में आपका स्वागत है। आज हम दो तरह से फ्राइड मसाला इडली बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। फ्राइड मसाला इडली बनाने के लिए यहाँ पे हम छः इडली लेंगे। इनको इस तरह से चार पीसेस में डिवाइड कर लिया है मैंने। आप चाहें तो इन्हें कैसे भी कट कर सकते हैं। सभी इडलियों को इस तरह से कट कर लेंगे। अब चलते हैं हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे, जीरा डालेंगे, राई या सरसों के दाने डालेंगे,
गैस तेज कर, गैस चला, पॉज कर।
करी पत्ता डाल देंगे। करी पत्ता तड़कने के बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का रफली चॉप किया हुआ प्याज डाल देंगे। इसको फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें दो हरी मिर्च डाल देंगे। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक चॉप किया हुआ टमाटर डाल देंगे। फ्राई कर लेंगे इसको। नमक डाल देंगे, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, मसालों को मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ये कटी हुई इडली डाल देंगे। इसको जब तक फ्राई करेंगे जब तक कि सारे मसाले इडली के ऊपर अच्छे से कोट नहीं हो जाते।
सारे मसाले इडली के ऊपर अच्छे से कोट हो गए हैं। अब हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे और अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हमारी फ्राइड मसाला इडली बनके तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। अब हम दूसरी तरह से फ्राइड मसाला इडली बनाएंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। ये मैंने छः इडली ली है। अब मैं इनको इस तरह से लंबाई में काट लूँगी। सभी इडलियों को इस तरह से काट लेंगे। अब हम चलते हैं दूसरे प्रोसेस की तरफ। कढ़ाई में तेल गरम करके जीरा डालेंगे, राई डालेंगे, करी पत्ता डाल देंगे, दो हरी मिर्च काट के डाल देंगे। एक मिनट के लिए इनको फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें ये जो हमने इडली काटी थी वो डाल देंगे। इनको फ्राई कर लेंगे। मैंने यहाँ गैस का फ्लेम हाई रखा है जिससे हमारी इडली क्रिस्पी हो जाएंगी। हम इनको दो मिनट तक फ्राई करेंगे। idli fry होने के बाद मसाले डालेंगे। हल्दी पाउडर डाल देंगे। मैंने यहाँ लाल मिर्च पाउडर डाल दी है। धनिया पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए सारे मसाले इडली के ऊपर अच्छे से मिल गए हैं। अब हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ करके इनको मिक्स कर लेंगे। हमारी फ्राइड मसाला इडली बनके तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिए।